हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains hindi पर। Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। मैग्नेट ब्रेन्स मतलब है फ्री एजुकेशन, मतलब कि आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है। आपको सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। चलिए बात करते हैं कि हम इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं। तो हमारा वीडियो का जो टॉपिक होने वाला है आज, वो हम देखेंगे महामंदी। ये टॉपिक है आपका कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान का जो इतिहास का चैप्टर है भूमंडलीकृत विश्व का बनना, उसी का एक टॉपिक हम देखने वाले हैं महामंदी। इसके पहले वाले टॉपिक में हमने क्या किया था, तो हमने देखा था बड़े स्तर पर उत्पादन और उपभोग का कॉन्सेप्ट देखा था, कैसे ज्यादा पैदा किया जा रहा था, कैसे ज्यादा उसका उपभोग या उसको कंज्यूम किया जा रहा था, वो वाला वीडियो हम इसके पहले देख चुके हैं। आज बात होगी हमारी महामंदी को लेकर। तो हम सबसे पहले चर्चा करेंगे कि महामंदी कहलाती क्या है। तो हम देखें भाई कि जो महामंदी है इसमें एक शब्द आ रहा है, जो एक, जो अगर हम महामंदी पर बात करें तो इसमें एक शब्द आ रहा है जिसको आप मंदी के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले मंदी हम देखें, मंदी का मतलब क्या होता है। मंदी को हम ऐसे समझेंगे, आप जानते हैं मंदी का मतलब क्या है, धीमा पड़ जाना, सुस्त पड़ जाना, उसको आप मंदी कह सकते हैं। लेकिन ये मंदी जो बात की जा रही है वो धीमा पड़ जाना, सुस्त पड़ जाना वाला, ये किसके संदर्भ में की जा रही है, ये अर्थव्यवस्था के संदर्भ में है ना, पैसे के संदर्भ में बात की जा रही है, इकोनॉमी के टर्म में बात की जा रही है, अर्थव्यवस्था के संदर्भ में बात की जा रही है कि उसका जब अर्थव्यवस्था का जब सुस्त पड़ जाना होगा उसी को आप मंदी कहते हैं। ऐसे तो ऐसा कहते हैं ना कि आप भी सुस्त पड़ गए तो आपको तो नहीं कहते कि आपके अंदर मंदी आ गई। ये मंदी शब्द सुस्त से जरूर संबंधित है कि सुस्त हो गया, धीमा हो गया, स्लो हो गया, लेकिन ये अगर सही मायने में इसका हम उपयोग करते हैं तो अर्थव्यवस्था के तरीके से देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखें मंदी क्या कहलाती है, फिर हम मंदी को समझेंगे कब आती है, कैसे आती है, फिर हम महामंदी के कॉन्सेप्ट को देखेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। देखना मंदी क्या है। मंदी एक सामान्य रूप से आर्थिक गतिविधियों में, आर्थिक का मतलब क्या हो गई, जो हमारी जो इकोनॉमिक चीजें हैं, पैसे का लेन देन, व्यापार का होना, ट्रेड का होना, ये सब आर्थिक गतिविधियां होंगी जहां पर पैसे का आदान प्रदान होता है, चाहे वो व्यापार के तरीके से हो, चाहे वो सर्विस सेक्टर में हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हो, मतलब विनिर्माण उद्योग में हो, तो ये सब क्या हो जाएगा आपका सामान्य रूप से आर्थिक गतिविधियों में महत्वपूर्ण कमी या गिरावट को संदर्भित करती है। मंदी क्या करती है कि व्यापारिक तरीके से या आर्थिक गतिविधियों में जब कोई कमी आती है कि भाई गतिविधियां क्या हो गई हैं, अब उन गतिविधियों में थोड़ी धीमापन आ रहा है, वो स्लो हो रही हैं या वो शिथिल पड़ रही हैं, सुस्त पड़ रही हैं, तो उनमें कोई कमी आए या गिरावट आती है तो उस गिरावट को ये बताता है या उसी गिरावट को हम मंदी के रूप में जानते हैं।
ये मंदी क्या होती है? जो कि अर्थव्यवस्था में एक निश्चित अवधि के दौरान होती है। ऐसा नहीं कभी भी आ गई, दो दिन के लिए आ गई तो अपन बोल देंगे मंदी। एक सर्टेन टाइम होता है, एक निश्चित समय होता है, उस निश्चित समय में अगर लगातार वैसा कुछ चीजें हो रही हैं, अगर लगातार वो चीजें शिथिल पड़ती जा रही है, स्लो होती जा रही है, मंद पड़ती जा रही है, तो उसको क्या करेंगे? अगर वो व्यापार में ऐसा हो रहा है तो उसको क्या कहेंगे? आर्थिक मंदी कहलाएगी, मंदी कहलाएगी। क्लियर ये बात? अब देखना मंदी क्या हो गई, कैसे, जो एक निश्चित समय की बात की जा रही है, तो निश्चित समय हम कितना, पांच साल देखें, पंद्रह साल देखें, पच्चीस साल देखें, क्या देखें? तो निश्चित समय क्या होगा? एक निश्चित अवधि, अवधि मतलब टाइम हो गया, एक निश्चित अवधि में सकल घरेलू उत्पाद, मतलब किसमें कमी देखेंगे? जीडीपी के अंदर, ये सकल घरेलू उत्पाद में, सकल घरेलू उत्पाद की वार्षिक दर में गिरावट होती है। वार्षिक दर मतलब हर साल जो हम जीडीपी की ग्रोथ रेट देखते हैं, सकल घरेलू उत्पाद की जो ग्रोथ रेट देखते हैं, तो उसमें क्या है, अगर गिरावट होती है, वो गिरावट क्या है, उस गिरावट से मंदी को मापा जाता है। कितनी मंदी है? मान लीजिए कि पिछले साल हमारी ग्रोथ रेट 9.7% थी, इस बार हमने मान लीजिए कि 8.6 है, तो क्या हो गई ये मंदी? आप देख लीजिए कि यहां पर थोड़ा सा कम हुई है पिछली तुलना में। लेकिन ये मंदी को कब मेजर करेंगे हम? मंदी के दौर में कब माने जाएंगे, मंदी कब कहलाएगी कि भाई मंदी आ गई है? तो आप देखें, जब कोई अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था मतलब किसी देश का आर्थिक ढांचा, अर्थव्यवस्था कम से कम दो लगातार तिमाही, तिमाही का मतलब क्या हो गया, तीन तीन महीने, साल में बारह महीने होते हैं ना, तो तीन तीन महीने के चार क्वार्टर बांट दिए गए, तो लगातार दो तिमाहियों के लिए अपने विकास में गिरावट का सामना करती है, तब क्या कहते हैं कि मंदी का दौर स्टार्ट हो गया या मंदी आ गई। हर तीन महीने में सरकार अपनी ग्रोथ रेट बताती है, अपना विकास बताती है। अगर ये हर तीन तीन महीने में, मतलब दो तिमाहियों में लगातार, ऐसा नहीं कि एक तिमाही दो हज़ार सत्रह वाली थी और बोले दो हज़ार बीस वाली आ गई, तो ये नहीं, लगातार है ना। ये मान लीजिए कि अभी अपनी तिमाही खत्म हुई और अगली तिमाही में फिर से क्या हो गई, गिरावट दर्ज आ गई, तो अगर ये गिरावट आती है तो ये किसको कहते हैं, हम कहेंगे कि हम मंदी के दौर में आ गए। ये बात क्लियर हुई सभी को कि भाई मंदी क्या है? तो मंदी क्या हो गई, आर्थिक गतिविधियों में जब गिरावट आती है, उनमें कमी होती है, उसको हम मंदी कहते हैं। मंदी क्या है? एक निश्चित अवधि, उस निश्चित अवधि में आर्थिक गतिविधियां कैसे कम होंगी, कैसे हमें पता चलेगा, तो वो हम देखते हैं कि जीडीपी में गिरावट आ जाती है, उसी से हम मंदी को मापते हैं। ये निश्चित अवधि क्या है कि हम कब कहें कि हम मंदी के दौर में हैं, तो हम कहेंगे कि जब कोई देश लगातार दो तिमाहियों के लिए गिरावट दर्ज करता है या वहां पर गिरावट प्राप्त होती है या गिरावट मिलती है, तो कहेंगे कि आप क्या है, मंदी के दौर में प्रवेश कर गए हैं या आपके यहां पर मंदी आ गई है। सामान्यतः आप मीडिया में देखेंगे जब भी न्यूज चैनल चलती है, कोई चीज में गिरावट आती है तो इस तरीके का निशान बनाते हैं नीचे गिर गई, मतलब उसमें कमी दर्ज की जा रही है। या आपको सब जगह देखने को मिलेगा, पेट्रोल के दाम गिरेंगे तब, जब आप देखेंगे कि भाई आप, आपने देखा कि कोई पैसा गिर गया तब किसी भी चीज में मंदी आएगी तो ऐसा एरो, मतलब ये मंदी को बताता है, मतलब वो चीजें नीचे जा रही हैं। मंदी में क्या होगा, अब मंदी में हम आगे बात करेंगे भाई समस्याएं कैसे आएंगी, वो हम धीरे धीरे देखेंगे। मंदी का कॉन्सेप्ट क्लियर। अब मंदी से जो बात आती है, एक शब्द जो निकल कर आता है जिसको हम कहते हैं महामंदी। मंदी में एक चीज जोड़ दी गई है, एक शब्द जोड़ दिया गया महा, मतलब जब ये बड़े स्तर पर हो जाएगी, विकराल रूप ले लेगी, इसको क्या कह देंगे, महामंदी कह देंगे। महामंदी या भीषण मंदी, the great depression के नाम से जानी जाने वाली यह घटना विश्वव्यापी आर्थिक मंदी है। मतलब दुनिया भर में अगर सभी देशों में ऐसा हो जाता है, मैक्सिमम अधिकांश देशों के ऊपर इसका असर पड़ता है और लंबे समय तक रहने वाला है, इसको क्या कहते हैं, विश्वव्यापी आर्थिक मंदी, है ना। अगर ये मंदी विश्व स्तर पर है, सभी देशों के अंदर आपको देखने को मिलेगी, तो उसको आप महामंदी कहेंगे। ये महामंदी का दौर उन्नीस सौ उनतीस से शुरू हुआ और इसको खत्म होते होते उन्नीस सौ उनतालीस चालीस लग गए। लगभग कितने साल लग गए, दस वर्ष में हम उभर पाए। तो ये लंबे समय के लिए आ गई, ये लंबे समय के लिए आई, तो इस कारण से क्या कह दिया, उसको महामंदी का दौर कहा गया। मंदी को कैसे इंडिकेट करते हैं, लगातार दो तिमाहियों में गिरावट दर्ज हुई तो हम कह देंगे कि आपके यहां मंदी का आगमन हो गया है, या आप मंदी के दौर में प्रवेश कर गए हैं, या आपका देश मंदी में प्रवेश कर गया है। क्लियर बात? तो महामंदी वाली बात क्लियर, मंदी भी क्लियर, महामंदी भी क्लियर। चलिए अब आगे चलते हैं, देखते हैं कि जो महामंदी है, हम हमारा जो टॉपिक है वो महामंदी। तो महामंदी की परिभाषा हमने देखी क्या होगी, तो परिभाषा हमने देखी कि जब वो विश्वव्यापी मंदी आ जाती है तो उसको हम महामंदी कहते हैं, या उसको भीषण मंदी कहते हैं, है ना, या वो महानतम मंदी, मंदी कहलाती है कि बहुत बड़ी है। हमने देखा उन्नीस सौ उनतीस से स्टार्ट हुई और उनतालीस चालीस तक का समय लग गया पूरी दुनिया को इससे निकलने में। देखिए आर्थिक महामंदी की शुरुआत जो होती है वो उन्नीस सौ उनतीस में होती है। यह संकट तीस के दशक तक बना रहा, मतलब उनतीस में शुरू हुआ और उन्नीस सौ उनतालीस चालीस में खत्म होगा, तो तीस के दशक तक ये हमको देखने को मिलेगा। दुनिया भर के ज्यादातर हिस्सों के उत्पादन, रोजगार, आय, व्यापार में क्या हुई, गिरावट दर्ज हुई, है ना। दुनिया मंदी का मतलब क्या है, चीजें क्या हो, मंदी का मतलब एरो ही कैसा लगाते हैं मंदी में, आपने देखा है कि भैया कैसा लगाते हैं, आप देखेंगे इस तरीके से एक एरो ऐसा लगा देते हैं, आपने देखा हुआ था। ये क्या कर रहा है कि ये गिरावट दर्ज करेगा। तो ये गिरावट किसमें आएगी, आपकी उत्पादन के अंदर गिरावट, रोजगार के अंदर गिरावट, आय के अंदर गिरावट और व्यापार के अंदर गिरावट। उत्पादन का मतलब फैक्ट्रियों का माल बिकेगा नहीं तो वो क्या करेंगे, उत्पादन कम कर देंगे। जब उत्पादन कम करेंगे तो भाई सैलरी क्यों देंगे, तो लोगों को अब उनकी नौकरी से निकाला जाने लगेगा, मतलब रोजगार की समस्या आ जाएगी। जब रोजगार नहीं होगा व्यक्तियों के पास, सामान नहीं बिकेगा तो आय की समस्या भी आएगी, मतलब उतना आप कमा नहीं पा रहे होंगे। और जब ये सारी चीजें हैं तो आपका व्यापार भी अच्छा नहीं चल रहा, तभी तो आपने ये सारी चीजें की हैं। तो इन सभी में भयानक गिरावट दर्ज की जाती है, उसी को मंदी कहते हैं। और जब ये बड़े स्तर पर दुनिया भर में होती है तो वहां मंदी कहलाती है। इस मंदी का समय और असर, है ना, इस मंदी का समय और असर सभी देशों पर एक जैसा नहीं था, लेकिन असर सब पर पड़ा। ऐसा कोई देश नहीं था कि जिसके ऊपर इसका असर नहीं पड़ा। कोई देश ये कहे कि बोले मंदी से हमको कोई फर्क नहीं है, हम तो आराम कर रहे हैं, ऐसे हाथ लगा बोले हमें कोई, ऐसा कोई था ही नहीं कि वो चैन की नींद सो सके, ऐसा कोई व्यक्ति वहां पर था नहीं। वो क्या करेगा, उसको सबको परेशानी वहां पर हुई है, हर एक देश को कुछ ना कुछ झेलना पड़ा है।
कृषि क्षेत्रों पर तो और उनके समुदाय पर, जो एग्रीकल्चर से जुड़े हुए क्षेत्र थे या उनसे जुड़े हुए जो समुदाय थे, इन पर सबसे बुरा असर पड़ा। क्यों? क्योंकि ये प्राथमिक उत्पादक तो कृषि ही कहलाते हैं, तो इनके उत्पादों का भाव नहीं मिल रहा था, इनका पैसा नहीं मिल रहा था, बाजार जो है वो सुस्त पड़ने स्टार्ट हो गए थे, लगातार सुस्त पड़ते चले जा रहे थे। उनका इतना आप देखेंगे भाई कि वो इतने दाम उनको नहीं मिल रहा तो किसान क्यों उगाएगा, जब किसान उगाएगा नहीं तो खाएगा क्या। तो यहां पर क्या हुआ कि इसका असर बहुत खराब पड़ने लगा। अब देखें क्यों हो रहा था, क्योंकि औद्योगिक उत्पादों की तुलना में खेतीहर उत्पादकों की कीमतें क्या हो रही थी, ज्यादा कम हो रही थी। इसी कारण मैंने कहा कि इनके ऊपर ज्यादा असर, क्योंकि अगर इनको भाव नहीं मिलेंगे तो ये क्यों खेत में मेहनत करेंगे, ये खेत में मेहनत नहीं करेंगे, और मेहनत नहीं करेंगे तो फिर ये खाएंगे क्या, उगाएंगे क्या। जबकि औद्योगिक उत्पाद थोड़ा सा इनसे ज्यादा बिक जा रहे थे औद्योगिक उत्पादों की तुलना में खेतीहर उत्पाद, मतलब खेती से उत्पन्न होने वाले जो पदार्थ हैं, चाहे फसल हो या कुछ और चीजें हम खेती से पैदा करते, क्या करते हैं, फसल ही पैदा करते हैं ज्यादातर, है ना। तो फसलें अब वो चाहे आपकी बागानों से हो सकती हैं, खेत से हो सकती हैं, जमीन से जुड़ी चीजें हैं, तो खेतीहर पदार्थों की या खेतीहर उत्पादों की कीमतें क्या थी, ज्यादा कम हो गई और ज्यादा समय तक कमी बनी रही। ये कमी जो है, उनके जो दाम गिरे वो लंबे समय तक रहे, ऐसा नहीं था कि दो चार महीने कम रहे फिर बाद में ऊपर आ जाए, ये लंबे समय तक ऐसी कमी लगातार बनी रही। अब जो ये महामंदी आई हुई थी, जो महामंदी सभी को चपेट में लेकर गई थी, सभी को उसने दबा लिया था, सभी देश उसके प्रभाव में आ गए थे। हमने देखा कि सबके ऊपर उसका समय और उसका प्रभाव एक सा नहीं था, किसी में एक साल पहले आई, किसी में एक साल बाद आई, और सबके ऊपर कुछ ना कुछ असर है। कहीं उद्योगों पर असर है, कहीं खेती पर असर है, कहीं जन सामान्य पर असर है, लेकिन असर सब पर था। तो इस महामंदी के कारण क्या थे? तो महामंदी हम देखते हैं कि ये उन्नीस सौ उनतीस से स्टार्ट होती है। उन्नीस सौ उनतीस से स्टार्ट होने के पहले अगर हम देखें कि जो ये बात कर रहे हैं कि युद्धोत्तर है ना, युद्धोत्तर का मतलब क्या हो गया, युद्ध के बाद। तो ये किस युद्ध के बाद हो रही है, युद्ध के बाद, है ना। ये किस युद्ध की बात हो रही है, ये बात हो रही है आपके प्रथम विश्व युद्ध की। किसकी? प्रथम विश्व युद्ध की। अब ये प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था आपको पता होगा। प्रथम विश्व युद्ध हमारा समाप्त हो गया था 1914 में स्टार्ट हुआ था और 1918 में समाप्त हो गया था। तो ये प्रथम विश्व युद्ध के बाद भी हमने देखा कि विश्व की जो अर्थव्यवस्था है वो कमजोर थी और बहुत कमजोर थी। आप जानते हैं कितनी कमजोर थी वो, है ना। तो इससे ये अंदाजा लगा कि भाई पहले से ही कमजोर थी और बाद में क्या आ गई, मंदी आ गई, तो हमारे ऊपर चोट करारी हो गई। हमारा मतलब क्या हो गया, सभी देश आर्थिक गतिविधियों पर क्या हो गई, करारी चोट हो जाती है और वो इसकी चपेट में आ जाते हैं। चलिए अब देखते हैं कि इसके कारण क्या रहे होंगे। ये तो हमने देखा कि भाई पहले से ही हम कमजोर स्थिति में थे, पहले से ही सभी देशों की अर्थव्यवस्था कमजोर स्थिति में थी। तो इसका पहला कारण क्या होगा, तो पहला कारण देखें कृषि क्षेत्र में अति उत्पादन की समस्या। अति उत्पादन मतलब क्या हो गया, भर कर पैदा करना, बहुत ज्यादा उत्पादन करना। क्या करना, बहुत ज्यादा उत्पादन करना। इससे क्या होगा, बहुत ज्यादा उत्पादन करेंगे आप तो इससे यह होगा कि भाई अब क्यों उत्पादन हो रहा था या क्यों उत्पादन ज्यादा किया जा रहा था। आप देखेंगे कि दाम गिर रहे थे। हमने इसके जस्ट पहले देखा था कि कृषि के दाम गिर रहे थे। मान लीजिए कि हम कोई गेहूं पैदा करते हैं और हर साल हम 10-5 लाख रुपए का बेच लेते हैं, लेकिन उसके दाम गिरने लगे, वो धीरे धीरे 10 लाख की जगह 8 लाख का या 6 लाख का बिक रहा है। तो आप अपनी आय में स्थिरता रखने के लिए, अपने आय का स्तर बनाकर रखने के लिए क्या करेंगे, उत्पादन को बढ़ाएंगे। आप क्या करेंगे, अपनी आय को बढ़ाएंगे। तो उत्पादन क्यों ज्यादा करने लगे, क्योंकि किसानों की आय घटने लगी और वो चाहते थे कि उनकी आय का स्तर बना रहे, आय वैसी ही कुछ बनी रहे। इसके लिए उन्होंने क्या किया, उत्पादन बढ़ा दिया। वो क्या चाहते थे, वो अपनी आमदनी बढ़ाना चाहते थे। इसके लिए किसानों ने उत्पादन बढ़ाने का प्रयास किया, उत्पादन बढ़ गया, उत्पादन ज्यादा हो गया। ताकि क्यों किया, उसके पीछे कारण क्या था, आय का स्तर बना रहे, आय घट ना पाए, जहां की तहां आय बनी रहे, जितना हम कमाते थे उतना हमको मिलता रहे। अब इससे क्या होगा कि आपने ज्यादा पैदा तो कर लिया, लेकिन इससे एक समस्या आ जाएगी। क्या समस्या आ जाएगी कि मंदी तो थी तो खरीदने वाला कोई मिलेगा नहीं। आप देखेंगे यहां पर कि कृषि उत्पादों में की आमद ज्यादा हो गई है ना, कृषि उत्पादों की आमद ज्यादा हो गई। आप देखेंगे ये आमद ज्यादा हो गई और आमद ज्यादा हो गई, जैसे ही इसकी बाजार में ज्यादा आएगा तो इसके क्या हो गए, इसके दाम गिरने लगे, इसकी कीमतें क्या हो गई, नीचे जाने लगी। तो क्या हुआ, आपने जो बढ़ाया वो उतना सफिशिएंट नहीं था, उतना आपके लिए पर्याप्त नहीं हो पाया। तो लोग क्या करेंगे, छोड़ना स्टार्ट कर देंगे। क्यों? अब आपने पैदावार ज्यादा कर ली लेकिन आपको खरीदार नहीं मिल रहे हैं, खरीदारों का अभाव है, तो आपकी फसल पड़ी रही और पड़ी पड़ी सड़ने लगी, तो हमारी मेहनत व्यर्थ जाने लगी। तो पहला कारण तो क्या हो गया, कृषि में अति उत्पादकता का या कृषि में अति उत्पादन की समस्या के कारण पहला कारण आप ये देखें कि कृषि क्षेत्र में मंदी आई। बहुत लोग पैदा करने लगे थे, भाव कम होने के कारण इससे ज्यादा चीजें उपलब्ध हो गई, और जब कोई चीज ज्यादा होती है और उसके खरीदार कम होते हैं तो उसकी कीमत क्या होती है, धीरे धीरे गिरना ही स्टार्ट होती है। ज्यादा पैदा करने में खरीदार नहीं मिले तो फसलें भी क्या हो गई, सड़ना स्टार्ट हो जाती हैं। दूसरा कारण क्या था, दूसरे और बड़े कारणों में एक कारण था जिसको कहते हैं अमेरिका का कर्जा। क्या अमेरिका का कर्जा या कैसे कर्जे के बारे में हम बात कर रहे हैं, कौन सा कर्जा यहां पर देखा जाएगा, तो 1920 के दशक के मध्य में बहुत सारे देशों ने ना, कई सारे देशों ने अमेरिका से कर्जा लेकर अपनी निवेश संबंधी जरूरतों को पूरा किया था। निवेश मतलब जो इन्वेस्ट करके उनकी जो रिक्वायरमेंट थी, जो जरूरतें थी, उनको कैसे पूरा किया था, वो कर्जे पर थी। मतलब आपने कर्जा लिया और उससे ही इन सबकी आप पूर्ति कर पा रहे थे। जब हालात अच्छे थे तो अमेरिका से कर्जा जुटाना बहुत आसान था, मतलब सब कुछ ठीक है, उसको लग रहा है कि आप कमा कर देंगे, उसने आपको खट से पैसा दे दिया। लेकिन जब लगेगा कि आप पैसा नहीं दे पाएंगे तो कैसे देगा, नहीं देगा। तो आप देखें कि भाई जब हालात अच्छे थे तो अमेरिका से कर्जा जुटाना क्या था, बहुत आसान था।
लेकिन जैसे ही संकट आई, मतलब ये पता चला कि आपने जहां जहां पैसा दिया है मिलने वाला नहीं है, फंस जाएगा, तो संकट का जैसे ही संकेत मिला तो अमेरिकी उद्यमी क्या हो गए, उनके होश उड़ गए कि अब तो फंस गए, पूरा पैसा फंस गया, क्या करेंगे। तो उनने पैसा खींचना स्टार्ट किया, पैसा वो कम देना स्टार्ट करेंगे। इसका फिगर आप देखिए, 1928 के पहले छह माह तक विदेशों में अमेरिका का कर्जा कितना देख पा रहे हैं आप, एक अरब डॉलर के आसपास, और वो घटकर अगले एक साल, मतलब 1928 में एक अरब डॉलर है और उन्नीस सौ उनतीस में, मतलब अगले उनतीस एक साल आया और कर्जा घटकर कितना रह गया, एक चौथाई, तो कितना, अब एक अरब है तो कितना हो गया, 25 करोड़ डॉलर रह गया। तो क्या हो गया, ये संकट जो आया, जैसे संकट का अंदाज, संकट का मतलब क्या है, आपको पता चला कि जो पैसा दिया है, मान लीजिए आपने किसी को पैसा दिया है और वो बर्बाद हो जाए या भाग जाए, उसके पास कुछ रहे ही नहीं, तो क्या कर लेंगे आप, कुछ नहीं। तो ऐसा ही पता चला ना कि मंदी के दौर में ऐसा ही होना है देशों के साथ, यही समस्या मेन आने वाली है। तो जैसे ही पता चला तो उद्यमियों को लगा कि अब तो फंस गए, तो उनने कर्जा कम देना स्टार्ट कर दिया, कम कर दिया। तो ये कितना रह गया कर्जा, लगभग एक चौथाई कर्जा आप देख पाएंगे। जो देश अमेरिकी कर्जे पर सबसे ज्यादा निर्भर थे, मतलब उनकी पूरी रोजी रोटी अमेरिका के कर्जे से ही चल रही थी, उनके देश की अर्थव्यवस्था का पहिया अमेरिका के कर्जे से चल रहा था, वो पहिया रुक गया अचानक से, उनको ज्यादा नुकसान हुआ है ना, उनके सामने गहरा संकट आ गया, उनको परेशानी ज्यादा हुई, क्योंकि आपका पहिया घुमाने वाला कोई और था और वो खुद संकट में आ गया। आपकी अर्थव्यवस्था का पहिया कौन घुमा रहा था, अमेरिका। अमेरिका का कर्जा, जब अमेरिका खुद संकट में आ गया तो उसने पहिया घुमाना बंद कर दिया और हम क्या हो गए, गहरे संकट में आ गए। मतलब वहां से जो पैसा आ रहा था वो पैसा आना धीरे धीरे क्या हो गया, बंद हो गया। और बंद हो गया तो हमारा क्या हुई, हमारी सारी व्यवस्थाएं रुक गई और ऐसे देशों पर ज्यादा संकट आया जो अमेरिका से ही कर्जा लेकर सारा काम चला रहे थे। क्लियर? चलिए अब देखो इस महामंदी के प्रभाव क्या पड़े, प्रभाव पर बात करें तो प्रभाव क्या रहे, तो सभी देशों पर एक जैसे प्रभाव आपको देखने को नहीं मिलेंगे, सभी देशों पर एक जैसा प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन प्रभाव सबके ऊपर पड़ा, ऐसा कोई देश नहीं था जिसके ऊपर प्रभाव ना पड़ा हो। लेकिन और क्या हुआ कि अमेरिकी पूंजी है ना, अमेरिका का जो धन था जो उनने अलग अलग देशों को उधार दिया था, उसके वापस लौट जाने से, है ना, अमेरिकी पूंजी के लौट जाने से पूरी दुनिया पर काफी असर पड़ा या गहरा असर देखने को मिलता है, बहुत असर पड़ा। यूरोप के कई बड़े बैंक धराशायी हो गए ना। धराशायी का मतलब क्या होता है कि बर्बाद हो गए, कंगाल हो गए, इनके पास कुछ था नहीं, कुछ पैसा वैसा था नहीं, तो इस कारण से क्या है इनकी कुछ समस्याएं आने लगी, तो ये धराशायी हो गए कि इनको कहा गया कि भाई ये चौपट होने लगे। कैसे धराशायी हो गए कि उनके पास ना तो जमा आ रहा था, ना ही वो पैसा उतना उधार बांट पा रहे थे। जब आपके पास फ्लो ऑफ मनी नहीं होगा बैंक के पास, मतलब ना उसके पास जमा आएगा और जो जमा है जब वो उसका पैसा लौटा नहीं पाएगा तो क्या होता है, इस व्यवस्था को कहते हैं कि बैंक धराशायी हो गया, बैंकिंग गतिविधियां क्या हो गई, चौपट हो गई, ना वो जमा ले पा रहा है, ना उधार दे पा रहा है, ना कोई और दूसरी गतिविधि कर पा रहा है।
कई देशों की मुद्रा की जो कीमत है वो बहुत बुरी तरीके से गिर जाती है, उसकी बहुत बुरे हाल होते हैं, कीमत वर्ल्ड स्तर पर या विश्व स्तर पर क्या करें बहुत गिर जाती है। इस जो झटका लगा यहाँ पर कि अमेरिका का पैसा निकल गया, कई सारे यूरोप के बड़े बैंक बर्बाद हो गए, धराशायी हो गए, दिवालिया हो गए, पैसा चुकाने के लिए या लोगों का पैसा लौटाने के लिए पैसा नहीं था उनके पास। ये सारे झटकों से क्या हुआ, ब्रिटिश पाउंड भी नहीं बच पाया, ब्रिटिश पाउंड को भी इससे झटका लगा और ब्रिटिश पाउंड की कीमत भी क्या हुई, गिरी, ब्रिटिश पाउंड भी नीचे आया, ब्रिटिश पाउंड में भी कमी देखने को मिली। लैटिन अमेरिका और अन्य स्थानों पर कृषि एवं कच्चे माल की कीमतें क्या हो गई, लुढ़कने लगी। अब जो लैटिन अमेरिका वाला, लैटिन अमेरिका मतलब क्या हो गया, अमेरिका के आसपास वाले जो छोटे छोटे द्वीप नहीं है जिसको आप लैटिन अमेरिका जो आप, आप देखेंगे इसको मैक्सिको, उसके आसपास वाले जो देश हैं वो लैटिन अमेरिका कहलाते हैं ना, और उस, साउथ अमेरिका के कुछ देश हैं। तो लैटिन अमेरिका में जो देश हैं, लैटिन अमेरिका और उसके आसपास के अन्य स्थानों पर कृषि मतलब खेती से जो पैदा करते थे और इसके अलावा जो और दूसरा कच्चा माल निकालते थे, इनकी कीमतें क्या हो गई, तेजी से लुढ़कने लगी। यहां पर कृषि से क्या निकालते थे आप देखेंगे, यहां पर आपको कॉफी ज्यादा देखने को मिलती है, है ना, और कच्चे माल, कई सारे कच्चे माल निकालते थे, इनकी कीमतें बहुत तेजी से गिरने लगी। अमेरिकी सरकार इस महामंदी को अपनी अर्थव्यवस्था से, मतलब जो जो महामंदी आई है उस महामंदी को अमेरिकी सरकार बचा नहीं पाई कि हमारी अर्थव्यवस्था बच जाए। तो अमेरिकी सरकार इस महामंदी से अपनी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए आयातित पदार्थों पर, है ना, आयातित पदार्थों पर दोगुना, जितना सीमा शुल्क ले रहे थे उससे अधिक सीमा शुल्क वसूल करना स्टार्ट कर दिया, दोगुना सीमा शुल्क वसूलना स्टार्ट किया। इससे क्या हुआ, इस फैसले से ना तो विश्व व्यापार, इससे आप, आप मानो इसको ऐसे देखो क्या होगा, है ना, पहले आप ये देखो कैसा दोगुना कर दिया। मान लीजिए कोई सौ रुपए की चीज अमेरिका में आ रही है, है ना, इस पर पहले तक टैक्स लगता था, मान लीजिए कोई सौ रुपए की चीज हमने खरीदी, इस पर टैक्स पहले लग रहा था दस परसेंट सीमा शुल्क, बाकी दूसरे टैक्स अलग है ना, तो सीमा शुल्क लगने के बाद इसकी कीमत हो गई एक सौ दस। अब इनने ये टैक्स क्या कर दिया, इसको इंक्रीज कर दिया, कितने से बढ़ा दिया, लगभग बीस परसेंट, मतलब दोगुने तक बढ़ा दिया, मतलब अब इसकी कीमत क्या हो गई, एक सौ बीस रुपए हो गई। तो अमेरिकी सरकार ने जो सीमा शुल्क को दोगुना करने का फैसला लिया था, इसको डबल करने का जो फैसला लिया था, इस फैसले से, है ना, इस फैसले से ना तो विश्व व्यापार की, है ना, इस फैसले ने क्या कर दिया, विश्व व्यापार की कमर तोड़ दी, पूरा चौपट हो जाता है व्यापार। आप, आप समझिए ना कि आप कितना टैक्स बढ़ा देंगे, आप ये समझिए, आप कोई चीज पर टैक्स बढ़ाएंगे तो उसकी कीमत बढ़ती जाएगी, और कीमत बढ़ेगी तो ज्यादा महंगा कैसे खरीदेंगे। ज्यादातर तो पूरी दुनिया में मध्यम वर्ग के लोग हैं ना, हर एक देश में मध्यम वर्ग की परिभाषा अलग है। हमारे देश में जैसे हम हैं वैसे दूसरे देश में भी और देश और लोग आपको देखने को मिलेंगे, तो चीजें महंगी हो जाएंगी, तो इससे क्या होगा, विश्व व्यापार की कमर टूट गई, लोग ज्यादा सीमा शुल्क के डर से अब व्यापार नहीं कर रहे थे या डरने लगे। ये बात क्लियर हुई यहां पर कि अमेरिका भी इस चीज से अपनी अर्थव्यवस्था को नहीं बचा पाया। बचा पाने के लिए उसने क्या किया कि हम इससे बचा लें, तो उसने जो आयातित मतलब मंगाया जाने वाला सामान है उस पर सीमा शुल्क मतलब उसके देश में प्रवेश करते ही जो टैक्स लगता है वो कितना कर दिया, दोगुना कर दिया। और इसने, इस फैसले ने क्या किया, विश्व व्यापार की कमर तोड़ दी।
अमेरिका पर क्या असर पड़ा? तो जितने भी औद्योगिक देश हम देखेंगे उन सभी औद्योगिक देशों में सबसे बुरा असर किस पर पड़ा? अमेरिका पर पड़ता है। इसकी हालत सबसे खराब होती है। कीमतों में कमी और मंदी, मतलब जो भी चीजों की कीमतें थी वो भी गिरने लगी और मंदी तो साथ में थी। तो अमेरिकी बैंकों ने घरेलू कर्जे देना बंद कर दिए, क्योंकि लगातार कीमतें घट रही थी और मंदी था, मतलब व्यापार में तेजी नहीं थी, व्यापार चल नहीं रहा था, व्यापारिक गतिविधियां मंद पड़ी हुई थी और जीडीपी भी क्या थी, लगातार घटते चली जा रही थी। तो इससे अमेरिकी बैंकों ने क्या किया, जो घरेलू कर्जे देते थे वो घरेलू कर्जा देना बंद कर दिया। बदले में क्या किया कि भाई अब तो ये स्थिति गड़बड़ होने वाली है, तो ये कर्जा वसूलना, ये कर्जे की वसूली बहुत तेज कर दी कि भाई हम जो दे चुके हैं उसको तेजी से वसूलना स्टार्ट करें, तो इसकी वसूली बहुत तेज कर दी। अगर हम दूसरी तरफ देखें तो किसान जो है वो बहुत परेशान होने लगे, उनके द्वारा उपजाई फसल, उनके द्वारा पैदा की गई फसल को वो लोग बेच नहीं पा रहे थे। परिवार तबाह होने लगे, बर्बाद होने लगे, कारोबार भी क्या हो गए, ठप पड़ना स्टार्ट हो जाते हैं, कारोबार भी ठप हो रहे थे। अब यहां पर आप देखेंगे जब अमेरिकी बैंकों ने वो कर्जा वसूलना स्टार्ट कर दिया है ना, हमने देखा कि उसने अपनी वसूली को तेज कर दिया। वसूली का मतलब समझते हैं ना, आपसे रिकवरी करना, आपको हमने पैसा उधार दिया था, वसूली का मतलब क्या है, दिए गए उधार को वापस लेना। क्या इस क्या कहते हैं, उधार को वापस लेना, दिए गए दिए गए उधार को दिए गए उधार को वापस लेना, वापस लेना। तो अमेरिकी बैंकों ने क्या कर दिया कि भाई उधार वापस लेने का दबाव डालना, उधार तेजी से वापस लेने लगे। लेकिन कई सारे लोग ऐसे होंगे जो उधार चुका नहीं पा रहे होंगे, उधार नहीं चुका पा रहे होंगे तो फिर एक कुर्क का शब्द आता है, मतलब जब आप उधार चुका नहीं पा रहे हैं तो आपकी संपत्ति, घर, मकान, गाड़ी, घोड़ा सबको क्या करने लगे, कुर्क मतलब नीलामी करने लगे। क्या होता है कुर्क? जब कर्ज चुका पाने में नाकामयाब होते हैं तो आपकी संपत्ति को बेचकर बैंक क्या करता है, जो आपने मॉर्गेज बनाया होगा, जो आपने गिरवी रखा होगा, उसको क्या करेगा, वो कुर्क करेगा और कुर्क करके क्या करेंगे, उसकी नीलामी करेंगे, जो पैसा आएगा अपना अपनी अपनी जो क्षतिपूर्ति है, जो हमें उधार आपसे लेना था वो आपका संपत्ति बेचकर कर लेगा। तो वहां पर क्या होने लगा, कुर्क करने लगे, मतलब आपकी संपत्ति को कुर्क किया जाने लगा जब आप अपना कर्जा नहीं चुका पा रहे थे तब। जो उपभोक्तावादी संपन्नता थी, है ना, उपभोक्तावादी मतलब क्या कि भाई खाओ पियो और मौज करो, ये उपभोक्तावादी संपन्नता जो दिखाई दे रही थी वो भी क्या हो गई, धूल के गुब्बारे की तरह एकदम चौपट हो गई, एकदम रातों रात काफुर मतलब गायब हो गई, पता नहीं चला कहां हो गई। बेरोजगारी बढ़ी, बेरोजगारी तो बढ़ना ही थी कि मंदी मंदी है, बेरोजगारी बढ़ी तो काम की तलाश हुई, है ना, बेरोजगारी बढ़ेगी तो क्या होगी, काम की तलाश हुई, और काम की तलाश होगी तो काम की तलाश में लोग दूर दूर तक जाएंगे, तो काम की तलाश हुई और लोग क्या हुए, दूर दूर तक जाने लगे। जब लोगों के पास काम नहीं होगा, काम कम होगा तो लोग काम तलाशेंगे, एक जगह नहीं मिलेगा तो दूसरी जगह जाएंगे। तो बेरोजगार बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी तो काम की तलाश हुई और इस तलाश में लोग दूर दूर जाने लगे।
अमेरिकी बैंकिंग व्यवस्था भी अब बच नहीं पाई, वो भी धराशायी हो गई, वो भी एकदम बर्बाद हो जाती है और हजारों बैंक दिवालिया हो गए। दिवालिया का मतलब समझते हैं ना कि वो उनने मना कर दिया कि हमारे पास, जैसे आपने किसी बैंक में कुछ पैसा जमा किया है और उसने वो जमा करने, जमा लौटाने से मना कर दिया, है ही नहीं पैसा, कहां से लौटाएं, तो ये दिवालियापन कहलाता है। जब वो जमा नहीं लौटा पा रहे तो नया कर्जा तो बांट ही नहीं पाएंगे, तो ये दिवालियापन आ गया। अमेरिका के हजारों बैंक दिवालिया होना स्टार्ट हो गए। इस घटना से जुड़े आंकड़ों पर अगर हम देखें तो वो आपको सख्ते में डाल सकते हैं। कैसे? अगर हम 1933 तक का अगर फिगर देखते हैं तो 4000 से ज्यादा बैंक आपके बंद हो चुके। जबकि महामंदी कब आई है, अगर हम महामंदी को देखें तो महामंदी आई है उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ उनतीस से 1933 तक आपको 4000 बैंक दिवालिया हो चुके, ये वो बैंक बंद हो चुके। उन्नीस सौ उनतीस से 1932 तक के बीच करीब एक लाख दस हजार कंपनियां चौपट हो चुकी। मतलब उनका उत्पादन नहीं हो रहा था, उनका सामान नहीं बिक रहा था, तो उनने उत्पादन बंद कर दिया, लोगों को नौकरियों से निकालना स्टार्ट कर दिया। फिगर देख रहे हैं ना आप, एक लाख दस हजार, तो आप समझ सकते हैं कितने लोग बेरोजगार हुए होंगे। ये इतनी कंपनियां बंद हुई। चार हजार बैंकों ने ये मना कर दिया कि आपका जो पैसा जिस बैंक में जमा है उसने मना कर दिया कि हम नहीं चुका पाएंगे, जो करना है कर लीजिए, है ना। तो ये व्यवस्थाएं यहां पर देखने को आई। तो इससे आपको अंदाजा लगता है कि अमेरिकी बैंकिंग व्यवस्था चौपट हो गई, साथ ही साथ अमेरिका पर भी इसका गहरा असर पड़ा, जो हमने इसके पहले देखा था कि जितने औद्योगिक देश हैं उन औद्योगिक देशों में सबसे ज्यादा असर किस पर पड़ा, अमेरिका पर पड़ता है। अब देखना, यद्यपि 1935 तक ज्यादातर औद्योगिक देशों में आर्थिक संकट से उबरने के संकेत दिखाई देने लगे। मतलब उन्नीस सौ उनतीस में ये आई थी और 1935 तक ये संकेत मिलने लगे कि अब हम निकल जाएंगे। मतलब कि कितने साल हो गए, छह वर्ष। छह वर्ष बाद ये लगने लगा या ये संकेत मिलने लगे कि हम इस मंदी से उबर जाएंगे या निकल जाएंगे। लेकिन समाज, अंतर्राष्ट्रीय संबंध और राजनीति तथा लोगों के दिलो दिमाग पर यह गहरा असर डाल गया था। समाज भी, जैसे आप देखिए समाज पर कैसे असर डाला। आपने अभी कोरोना का दौर देखा है तो आपके दिमाग पर कोरोना की छवि बनी हुई है सबके पर। तो अब ये जो छवि है ना, ये कई साल तक रहेगी। ऐसी ही भयावह स्थिति आपको मंदी के दौर में देखने को मिलेगी। आ, ये महामारी का दौर था तो इसमें लोगों की मौत ज्यादा हो रही थी। मंदी के दौर पर क्या है, आपके पास खाने पीने की चीजें भी नहीं होंगी। इससे क्या होगा कि लोगों के दिमाग पर जो छवि बन गई थी, मतलब समाजों में, अंतर्राष्ट्रीय व्यापारों में जो स्थिति थी, राजनीति के जो लोग थे और जो लोग थे उनके दिल और दिमाग पर जो छाप पड़ी थी वो ऐसी नहीं थी कि भाई संकेत में लगे तो बस बल्ले बल्ले कर देंगे, बहुत लंबे समय तक वो रहा। और आज भी हम देखते हैं कि जब हम मंदियों का जिक्र करते हैं तो उन्नीस सौ उनतीस की मंदी का जरूर जिक्र करते हैं कि वहां पर ऐसी एक मंदी आई हुई थी। जैसे आप जब भी बड़े होंगे और जब अपने बच्चों से कभी बात करेंगे, अपने और अपने मोहल्ले पड़ोस के लोगों को कभी बताएंगे आज से दस बीस पचास साल बाद, तो आप बताएंगे कि एक बार यहां महामारी आई थी, क्योंकि आपके दिमाग पर वो बैठ चुकी है। ऐसे ही इनके दिमाग पर भी ये चीज बैठ चुकी थी, इनके दिमाग से निक-, निकलने वाली नहीं। लोग भूलकर आगे बढ़ते हैं। आप, हम, आप लोग सभी लोग कोरोना से उबरे, सभी को कुछ ना कुछ नुकसान हुआ है, पैसे का, जन का, धन का, सभी नुकसान हुआ, लेकिन हम लोग उबरे उभर कर आगे बढ़े। लेकिन क्या उसकी याद मिट गई? नहीं मिटी। तो ऐसे ही क्या इन लोगों के दिमाग से वो याद मिट जाएगी? नहीं मिटेगी। उसका सदमा रहेगा, उसकी छाप रहेगी और वो बहुत जल्दी भुलाई भी नहीं जाएगी, जैसे हम कोरोना नहीं बुला पा रहे हैं, तो ऐसे ही वो जल्दी मिटने वाली नहीं थी। तो यहां पर हमने ये पूरे टॉपिक के अंदर महामंदी के कॉन्सेप्ट को देखा हुआ था कि कैसे महामंदी आई और उसका क्या-क्या असर पड़ा अमेरिका पर, ब्रिटेन पर, पौंड पर, सभी जगह हमने देखा कि महामंदी कैसे आई। मंदी के कॉन्सेप्ट को समझा, मंदी के बाद हमने महामंदी को समझा, हमने कुर्क वाली चीजें भी देखी, बैंकों का दिवालियापन भी हमने समझा। ये सारी बातें हमने इस वीडियो के अंदर या इस टॉपिक के अंदर कवर की। मैग्नेट ब्रेन्स ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट डेवलप की है ताकि आप बहुत अच्छे से पढ़ सकें, व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ सकें। वेबसाइट का उपयोग करने के लिए आप सर्च बार में टाइप करेंगे मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम। जैसे ही आप मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम लिखेंगे आप वेबसाइट पर प्रवेश कर जाएंगे। वेबसाइट पर प्रवेश करने के बाद आपको यहां पर मिलेगा कोर्सेज का ऑप्शन। इसमें आपको यहां से कोई कोर्स आपको चुनना है। आप English medium, Hindi medium, spoken, NTSC, olympiad, IIT, JEE, JEE, NEET, जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट करेंगे। मान लीजिए कि आपने हिंदी मीडियम सेलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के साथ ही क्या होगा कि आपको यहां पर क्लासेस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये यहां पर आपको क्लासेस का ऑप्शन मिलेगा। तो आप क्या करेंगे कि भाई आप कौन सी क्लास के हैं वो क्लास आप चुनेंगे। मान लिया कि आप दसवीं क्लास के हैं तो आपने दसवीं क्लास पर टिक किया, जैसा कि आप यहां पर लाल दिख रहा है, आपने यहां पर क्लिक किया, आपके सामने क्या होंगे, सारे टीचर्स अवेलेबल हो जाएंगे। अब उनमें से आपको सेलेक्ट करना है कि भाई आज हमारा क्या पढ़ने का मन है या आपके टाइम टेबल के हिसाब से आपको क्या पढ़ना है। आपको जो भी पढ़ना है, आपको सारे टीचर्स यहां पर अवेलेबल हैं, सभी की आप फोटो देख सकते हैं, आप फोटो से सिलेक्ट कर लें, पढ़कर सिलेक्ट कर लें, जैसे भी देखना है वैसे देख सकते हैं। मान लीजिए कि आप सामाजिक विज्ञान देखना चाहते हैं तो आपने क्लिक किया यहां पर भारत और समकालीन विश्व टू। आपने जैसे ही क्लिक किया यहां पर तो आपने क्या किया कि वॉच नाउ पर जैसे क्लिक करेंगे, वॉच नाउ पर क्लिक करते ही क्या होगा, ये एक ऐसी प्लेलिस्ट खुल जाएगी। अब आपको कौन सा चैप्टर देखना है, चैप्टर पर क्लिक किया, सारे टॉपिक आपके खुल जाएंगे। जो भी उस चैप्टर का टॉपिक देखना है, हर चैप्टर के टॉपिक के सामने ऐसा वॉच नाउ होगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही क्या होगा, ऐसा वीडियो चल जाएगा। आपने पूरा वीडियो देखा, देखने के बाद लगता है कि अगला वीडियो भी हमें अभी तुरंत देखना है, तो आप तुरंत नेक्स्ट बटन का उपयोग करें, अगले वीडियो पर चले जाएंगे। इसमें आपकी समय की बर्बादी नहीं होगी, आपको परेशानी नहीं होगी, व्यवस्थित तरीके से एक के बाद एक लगातार आप वीडियो यहां पर देख पाएंगे। Magnet Brains Hindi हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये वीडियो प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या है, आप मैग्नेट ब्रेन्स को सब्सक्राइब करेंगे, Magnet Brains Hindi जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करेंगे, जो भी वीडियोस आते हैं उनको लाइक करें, अपने दोस्तों में जमकर शेयर करें, कमेंट कर कर हमें भी बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।